Hello what's up guys, how are you. तो आज की इस वीडियो पे हम ईमेल वेरिफिकेशन देखने वाले हैं इन MERN Stack। मतलब कि हम जब भी हमारे जो पिछली सिस्टम में हमने यहाँ पर कंप्लीट MERN Stack authentication का हमने कंप्लीट यहाँ पर प्लेलिस्ट क्रिएट किया है। आप जैसे यहाँ पर हमारे जाएंगे हमारे यूट्यूब चैनल पर और यहाँ पर प्लेलिस्ट के सेक्शन में आप यहाँ पर इस वाले जो आप देख सकते हैं MERN Stack authentication and authorization tutorial in इसको यहाँ पर व्यू फुल प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो हमारी कंप्लीट प्लेलिस्ट यहाँ पर ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने सबसे पहले वीडियो में हमने यहाँ पर MERN Stack authentication जिस पे हमने यहाँ पर user authentication, J W T, Node JS and MongoDB की मदद से कंप्लीट ऑथेंटिकेशन यहाँ पर क्रिएट किया था, जिसके अंदर हमने user registration, login, securing and जो टोकन बेस्ड ऑथेंटिकेशन है सभी को हमने यहाँ पर अप्लाई किया था फर्स्ट वाले वीडियो में। फिर दूसरे वाले वीडियो में हमने यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड की फंक्शनलिटी को ऐड किया था, मतलब कि अगर यूज़र जो हमारा यूज़र है वो यहाँ पर उसका पा, पासवर्ड है वो यहाँ पर भूल जाता है तो वो यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड मतलब कि ईमेल की मदद से वो यहाँ पर अपना जो पासवर्ड है उसको रिकवर कर सकता है। तो आज की इस वीडियो पर हम यहाँ पर ईमेल वेरिफिकेशन देखने वाले, मतलब कि जब भी यूज़र हमारा जो न्यू यूज़र है वो यहाँ पर रजिस्टर होगा तो उसको यहाँ पर सबसे पहले जो भी ईमेल डाल के वो यहाँ पर रजिस्टर होता है तो उसको हम यहाँ पर इनबॉक्स में एक ईमेल से वेरिफिकेशन ईमेल सेंड करेंगे। फिर वो यूज़र अपने इनबॉक्स में जाकर उस ईमेल को वेरीफाई करेगा, फिर वो हमारे सिस्टम पर लॉगिन कर सकता है। तो चलिए अब इसके लिए सबसे पहले हम इसका डेमो देखते हैं। तो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर क्रिएट करके रखा है, आप देख सकते हैं हमने इस वाले कंप्लीट एप्लीकेशन को हमने इस प्लेलिस्ट की मदद से हम यहाँ क्रिएट की थी। तो आप, आप सबसे पहले इस प्लेलिस्ट को यहाँ पर क्लिक करके इसको बुक मार्क कीजिए, फिर स्टेप बाय स्टेप सभी वीडियो को यहाँ पर फॉलो कीजिए ताकि आपको आइडिया एकदम आइडिया आ जाए कि किस तरह से मैंने इस फ्रंट एंड और बैक एंड को यहाँ पर बिल्ड किया था। तो आपको शुरू से लेकर फर्स्ट वीडियो और सेकंड वाले दोनों को यहाँ पर कंप्लीट वॉच करना है, तो इस वीडियो को आप आसानी से यहाँ पर समझ सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पर लाइव एक एग्जांपल देखेंगे किसी भी यूजर को रजिस्टर करके। तो मैं यहाँ पर एक टेम्पररी ईमेल का यूज़ करूँगा, तो इसके लिए मैं यहाँ पर क्लिक करूँ, यहाँ पर लिखूंगा टेम्प मेल, क्योंकि अभी हम एक डमी यूजर क्रिएट करेंगे तो इसके लिए मैं यहाँ पर टेम्पररी ईमेल का यूज़ करूँगा। तो इसी ईमेल की मदद, मदद से हम यहाँ पर यूज़र को रजिस्टर करेंगे, फिर इस इनबॉक्स में हम यहाँ पर एक ईमेल सेंड करेंगे, फिर वहाँ जाकर इस यूज़र को वो यहाँ पर लॉगिन कर सकता है। तो आप देख सकते हैं हमें एक ईमेल यूआरएल यहाँ पर मिल चुका है। सिंपली इसको हम यहाँ पर कॉपी करेंगे, फिर जाएंगे हमारे React.js की एप्लीकेशन पे और यहाँ पर उसको रजिस्टर करवाएंगे। तो इसके लिए मैं सिंपली यहाँ पर लिखूंगा डेमो और उसका जो ईमेल एड्रेस हमने कॉपी किया था वो, फिर पास <clears throat> पासवर्ड में हम यहाँ पर लिखेंगे वन टू थ्री फोर और फाइव। अब जैसे मैं यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करूँगा तो जो हमारा यूज़र है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं registration success, we sent you email for verification, please verify it. और यूज़र जैसे ही ओके पर प्रेस करेंगे तो हमारा जो ईमेल है वो उस यूज़र को यहाँ पर सेंड हो जाएगा। आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो थोड़ी देर में यहाँ पर जो हमने ईमेल सेंड किया था वो यहाँ पर रिसीव हो जाएगा। आप देख सकते हैं हमने जो भी यूज़र यहाँ पर रजिस्टर हुआ है उसका ईमेल वेरिफिकेशन हमने यहाँ पर सेंड कर दिया। अब जैसे यूज़र यहाँ पर क्लिक करेगा तो वो यहाँ पर वेरीफाई ईमेल पर क्लिक करके अपने ईमेल को वेरीफाई कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले हम यहाँ पर लॉगिन करके देखते हैं तो जैसे यूज़र बिना रजिस्टर बिना ईमेल को वेरीफाई किए रजिस्टर करने की कोशिश करेगा तो मैं यहाँ पर ईमेल डाल के यहाँ पर रजिस्टर करता हूँ वन टू थ्री फोर और फाइव। अब जैसे मैं यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं हमारा जो ईमेल पेंड वेरिफिकेशन पेंडिंग है, मतलब कि अभी हम हमारे जो यूज़र ने अपनी ईमेल को वेरीफाई नहीं किया तब तब इसलिए वो यहाँ पर लॉगिन नहीं कर पा रहे। जब तक यूज़र हमारा जो ईमेल है वो उसको वेरीफाई नहीं कर लेता तब तक वो यहाँ पर इसको लॉगिन नहीं कर सकता। तो हम यहाँ पर जाके इस ईमेल को वेरीफाई करते तो जैसे यूज़र इस वेरीफाई ईमेल पर क्लिक करेगा तो जो आप देख सकते हैं हमारा जो ईमेल है वो यहाँ पर वेरीफाइड सक्सेसफुली, मतलब कि ईमेल आप देख सकते हैं हमने बैकएंड में हम हमारा जो एक यूनिक यूआरएल है वहीं पर यूज़र को सेंड करके हमने यहाँ पर इस ईमेल वेरीफाई को यहाँ पर वेरीफाई कर दिया। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर J W T token base एक यूनिक यूआरएल जनरेट किया जिसकी मदद से वो यहाँ पर इसको ईमेल को वेरीफाई कर सकता है। तो इसमें हम यहाँ पर लिमिट भी लगा सकते हैं कि यूज़र अगर पाँच मिनट के बाद इस यूआरएल को ओपन करेगा तो हमारा जो यूआरएल है वो यहाँ पर एक्सपायर हो जाएगा। तो इसके लिए हम यहाँ पर J W T token base यहाँ पर हम यूआरएल को जनरेट करेंगे। फिर अभी यूजर जाकर इसको यहाँ पर रजिस्टर करने की कोशिश करेगा तो वो यहाँ पर सक्सेसफुली रजिस्टर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं हमने ऑलरेडी यहाँ पर यहाँ पर ऐड किया। अब जैसे ही यूजर लॉगिन पर क्लिक करेगा तो ये आप देख सकते हैं हमारा जो लॉगिन है वो यहाँ पर सक्सेसफुली हो चुका है। और जैसे ही ओके प्रेस करेगा तो हमारे होम पेज को अभी एक्सेस कर सकते हैं क्योंकि इसने अपनी ईमेल को यहाँ पर वेरीफाई कर दिया है। तो अभी वो जाकर अपनी इस कंप्लीट अकाउंट को एक्सेस कर सकता है। तो इसके लिए हम यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने बैक एंड यूआरएल पर हमारा जो ईमेल है उसको यहाँ पर वेरीफाई कर दिया। तो अभी हम यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप इस सारे फंक्शनलिटी को हम इस हमारे एप्लीकेशन पर यूज़ करते हैं। तो इसके लिए अगर आपको इस वीडियो का Source Code चाहिए, मैं इसी इसी एप्लीकेशन पर उस फंक्शन मतलब कि ईमेल वेरिफिकेशन की फंक्शनलिटी को ऐड करूँगा। तो आपको इस वीडियो का Source Code लेने के लिए आपको जाना होगा हमारे इस प्लेलिस्ट पे, और इस वीडियो को किसी भी वीडियो के आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, आप इस वीडियो को प्ले करके सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। फिर नीचे आप यहाँ पर इस डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर कंप्लीट Source Code यहाँ पर दिए हो। सिंपली यूजर को यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे जो गिटहब का लिंक है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। फिर सिंपली उसको यहाँ पर कोड पर क्लिक करके इस वाले यहाँ पर इसको कॉपी कर लेना है। फिर इसी कंप्लीट प्रोजेक्ट को अपने सिस्टम पर आपको क्लोन कर लेना है। तो इसके लिए सिंपल आपको जाना होगा कहीं पे भी, फिर आप जहाँ पर भी अपने प्रोजेक्ट को क्लोन करना चाहते हैं वहाँ पर जाइए। फिर हम राइट क्लिक करके यहाँ पर गिट बेस ऑप्शन ऑप्शन आ रहा है उसको ओपन करके यहाँ पर आप सिंपली कमांड लिखिए गिट गिट क्लोन, और यहाँ पर जो यूआरएल आपने कॉपी किया था वो सिंपली पेस्ट करके आप जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो जो आपका पूरा कंप्लीट यहाँ पर प्रोजेक्ट है वो आपके सिस्टम पर यहाँ पर क्लोन हो जाएगा। फिर आपको क्लाइंट और सर्वर दोनों के लिए डिफरेंट डिफरेंट जो नोड मॉड्यूल फोल्डर है उसको जनरेट कर लेना है। तो इसके लिए आप जैसे ही इसको क्लोन करेंगे तो उसके अंदर आपको दो फोल्डर मिलेगा। सबसे पहला होगा हमारा क्लाइंट, जिसके अंदर जाके आपको simply N P M I command लिखना है तो आपका जो नोड मॉड्यूल है वो वहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। सेम उसी तरह आपको सर्वर के लिए भी करना है। तो दोनों के जो नोड मॉड्यूल है वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी इस प्रोसेस हमारी जो एप्लीकेशन है उसको क्लोन करके मैंने यहाँ पर ऑलरेडी उसको सेटअप कर दिया। आप सिंपली उसको क्लोन करके नोड मॉड्यूल को जनरेट कर दिया। तो मैं अपना जो प्रोजेक्ट है वो यहाँ पर आपको ओपन करके मिलता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने हमारे कंप्लीट प्रोजेक्ट को हमारे इस सिस्टम पर क्लोन करके उसको हमारे वी एस कोड टेक्स्ट एडिटर पर ओपन कर लिया है। तो अभी हम सबसे पहले यहाँ पर हमारे जो क्लाइंट और सर्वर दोनों को यहाँ पर स्टार्ट कर स्टार्ट करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर टर्मिनल पर ओपन करके सबसे पहले हमारा फ्रंट एंड को यहाँ पर रन करेंगे। तो इसके लिए जाएंगे हमारे सी डी सर क्लाइंट में, क्योंकि हमारा जो रिएक्ट की एप्लीकेशन हमारे क्लाइंट के फोल्डर में हो तो सिंपली हम यहाँ पर लिखेंगे एन पी एम स्टार्ट। तो हमारा जो React.js की एप्लीकेशन है वो यहाँ पर रन होना चालू हो जाएगी। फिर उसी तरह हम यहाँ पर हमारे सर्वर को भी स्टार्ट कर लेंगे। तो इसके लिए जाएंगे हम सी डी सर्वर पे और इस सर्वर पे हमारा जो बैकएंड है वो यहाँ पर रन करेंगे। तो इसके लिए हम लिखेंगे N P M run server. अगर आपको इसके बारे में आइडिया नहीं तो आप प्लीज़ हमारे चैनल पे जाकर इस कंप्लीट यहाँ पर प्लेलिस्ट को यहाँ पर एक्सेस कर ले। आप देख सकते हैं मैंने इस प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं हमने MERN stack authentication and authorization का कंप्लीट यहाँ पर प्लेलिस्ट क्रिएट किए। इस पर मैंने कंप्लीट आपको ए टू जेड यहाँ पर दिखाया। सबसे पहले आपको इस वीडियो को देख के आप इस वीडियो को यहाँ पर इंप्लीमेंट करें। फिर जो हमारी लास्ट वाली है जो हमारी ईमेल वेरिफिकेशन के लिए उसको आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको एकदम आइडिया है कि किस तरह से मैंने यहाँ पर फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों को सेटअप किया। तो आप देख सकते हैं हमारी जो पूरी यहाँ पर हमारी अभी रिएक्ट की एप्लीकेशन यहाँ पर रन हो रही है। तो थोड़ा सा वेट करेंगे जब तक हमारी React.js की एप्लीकेशन यहाँ पर रन हो जाए तब तक। तो अभी हम यहाँ पर step by step email verification की प्रोसेस को यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पर अब अब के टाइम हम यहाँ पर फ्रंट एंड में कुछ नहीं, क्योंकि जितना भी हमारा ऑपरेशन होगा वो पूरा हम बैक एंड में करेंगे। क्योंकि जो भी हम यहाँ पर जब भी कोई यूजर रजिस्टर करेंगे तो सबसे पहले हम उसको यहाँ पर ईमेल सेंड करेंगे। तो जो भी यूजर की रजिस्ट्रेशन के वक्त जो भी ईमेल सेंड करेंगे फिर वहाँ पर जाकर वो यूजर यहाँ पर उस पर गेट रिक्वेस्ट करेंगे तो उसके रिलेटेड हम यहाँ पर जो भी टोकन जनरेट किया है उसको हम यहाँ पर वेरीफाई करेंगे। तो सब हमारी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर रन होगी। तो इसको हम यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर रन हो चुके हैं। तो अभी हम यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप इसको यहाँ पर अप्लाई करेंगे। तो इसको यहाँ से क्लोज कर लूँगा मैं, हमारी जो डिफ़ॉल्ट क्रोम में यहाँ पर ओपन कर लूँगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे थ्री थाउजेंड, तो हमारी जो रिएक्ट की एप्लीकेशन है वो यहाँ पर रन होगी। फिर अभी हम जैसे यूजर यहाँ पर अपना नेम, ईमेल और पासवर्ड डाल के रजिस्टर करेंगे तो इस रजिस्टर पर हम जो बैकएंड में वर्क करें वहाँ पर हम ईमेल सेंड करेंगे। तो इसके लिए जाएंगे हमारे इस एप्लीकेशन पे और सर्वर पर जाकर हम यहाँ पर जाएंगे। हमारे सबसे पहले हम यहाँ पर मॉडल को यहाँ पर हम अपडेट करना होगा, क्योंकि अब की बार हम एक और फील्ड ऐड करेंगे जो कि होगी वेरीफाइड। तो जब ये यूज़र सबसे पहले रजिस्टर करेगा, करेगा तब हम इसको यहाँ पर फॉल्स रखेंगे। फिर जैसे यूज़र यहाँ पर उसको यहाँ पर क्लिक करके वेरीफाई कर लेगा फिर हम इसको यहाँ पर ट्रू कर देंगे, फिर वो यूज़र यहाँ पर लॉगिन कर सकता है। तो मैं सिंपली यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर previously name, email and password को ऐड किया था। तो इसी तरह मैं यहाँ पर ऐड करूँगा इज वेरीफाइड. तो यहाँ पर मैं हम लिखेंगे इज वेरीफाइड और इसको बाय डिफ़ॉल्ट इसका जो टाइप होगा वो होगा हमारा स्ट्रिंग।
फिर इसको हम सेव करेंगे। आप देख, आप यहाँ पर चाहे तो यहाँ पर डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन वो हम जब भी यहाँ पर सेव करेंगे तब हम ऐड करेंगे, लेकिन आप यहाँ पर डिफ़ॉल्ट के तरीके हम यहाँ पर आपको इसको फॉल्स कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर मॉडल के थ्रू ऐड करेंगे। तो इसके लिए अभी हमने यहाँ पर सबसे पहला हमारा काम होगा कि हमें स्कीमा में से इसको यहाँ पर ऐड कर देना इस वेरीफाइड को। फिर अभी हम जाएंगे हमारे कंट्रोलर पे और ऑथ कंट्रोल पे जो भी हमारा यूजर रजिस्ट्रेशन वाला था इसी पे हम यहाँ पर अभी वर्क करेंगे। तो अभी हम सबसे पहले हमने हमने यहाँ पर चेक करवाया है नेम, अभी मैं इसको यहाँ पर मिनिमाइज कर देता हूँ, फिर हम यहाँ पर देखेंगे। तो अभी हमने सबसे पहले यहाँ पर चेक करवाए थे कि नेम, ईमेल एंड पासवर्ड मिलेगा। तो अभी हम इसके अंदर जो यूज़र मिलेगा, अब हम यहाँ पर हमें कंप्लीट कंडीशन लिखनी होगी। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर यूज़र को सेव करने का कोड लिखा था, लेकिन अभी हम यहाँ पर यूज सेव करने के कोड के साथ साथ हम यहाँ पर एक टोकन भी जनरेट करवा कर उसको एक यूनिक लिंक क्रिएट करेंगे। फिर जैसे यूजर वो सबमिट करेंगे तो वो यूनिक लिंक हम ईमेल के थ्रू उसके इनबॉक्स पर सेंड करेंगे। तो इसके लिए अब यहाँ पर सबसे पहले टोकन जनरेट करेंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा जनरेट टोकन। तो ये अभी हम यहाँ पर सबसे पहले सीक्रेट की यहाँ पर लिखेंगे। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ कॉन्स्ट, जो हमारी सीक्रेट की है वो, तो इसको मैं यहाँ पर डिफाइन कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पर कोई भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, मैं यहाँ पर कुछ भी यहाँ पर आप अपने हिसाब से यहाँ पर इसको रख सकते हैं। तो मैं इस तरह की यहाँ पर कुछ स्ट्रिंग यहाँ पर दे देता हूँ। आप अपने हिसाब से कोई भी सिक्योर की यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सीक्रेट की यहाँ पर ऐड कर दी। अभी हम यहाँ पर एक टोकन जनरेट करवाएंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा कॉन्स्ट टोकन इक्वल टू, यहाँ पर हम इस तरह स्ट्रिंग लिखेंगे और यहाँ पर हम लिखेंगे एच टी टी पी और colon double slash local host. अब की बार हम यहाँ पर नाइन थाउजेंड पे ही यहाँ पर सेंड करेंगे। तो यहाँ पर लिखूंगा लोकल होस्ट, यहाँ पर नाइन थाउजेंड जो भी हमारा बैकएंड का यूआरएल हो, क्योंकि हम इस email email verification email verification को हम यहाँ पर बैकएंड में ही हैंडल करेंगे इसके लिए। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एपीआई स्लैश ऑथ और स्लैश यहाँ पर हम लिखेंगे वेरीफाई, ये होगा हमारा यूनिक यूआरएल। फिर इसके साथ हम यहाँ पर टोकन को भी सेंड कर लेंगे जो भी हम यहाँ पर जनरेट करेंगे वो। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ टोकन और ए टोकन, अब की टोकन की जगह हम यहाँ पर लिंक लिखेंगे क्योंकि ये हमारी लिंक होगी। अब ऊपर हम यहाँ पर इसको टोकन को जनरेट करेंगे। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ कॉन्स्ट टोकन इक्वल टू, अभी हम यहाँ पर जे डब्ल्यू टी यहाँ पर यूज़ करेंगे, J W T dot send method का यूज़ करेंगे और जिसके अंदर सबसे पहले हम यहाँ पर पेलोड सेंड करेंगे। इस पेलोड में हम यहाँ पर ईमेल सेंड करेंगे क्योंकि अभी जब भी यूजर क्रिएट करके वक्त हमारे पास एक भी आईडी नहीं होगी, तो हम यहाँ पर इस ईमेल के थ्रू यहाँ पर इसको करवाएंगे। तो यहाँ पर ईमेल में आएगा जो भी यूजर हमें ईमेल प्रोवाइड कर रहे हैं वो। फिर हम यहाँ पर सेकंड में यहाँ पर सीक्रेट की पास करेंगे। फिर लास्ट में हम यहाँ पर एक्सपायर डेट पास करेंगे, कितनी देर के बाद हमारा जो टोकन है वो यहाँ पर एक्सपायर हो जाना चाहिए। तो मैं यहाँ पर हम डिफाइन करेंगे फाइव मिनट्स। तो जो भी हम यहाँ पर लिंक जनरेट करेंगे वो यहाँ पर फाइव मिनट के लिए वैलिड रहेगी। अगर यूज़र पाँच मिनट के बाद इस लिंक को यहाँ पर वेरीफाई करेगा तो हमारा जो टोकन है वो ऑटोमेटिकली एक्सपायर हो जाएगा। तो अगर आप चाहे तो यहाँ पर इसकी लिमिट यहाँ पर इंक्रीज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर डिफॉल्टली फाइव मिनट रखा है, लेकिन आप इसको यहाँ पर क्लोज करके टेन मिनट्स या फिर वन डे आपको जितनी भी रखनी वो यहाँ से आप रख सकते हैं। तो अभी हमने यहाँ पर एक यूनिक लिंक भी यहाँ पर जनरेट कर दी है। तो सिंपली हमें इस लिंक को यूजर के यूजर को यहाँ पर ईमेल करना है। तो अभी हम यहाँ पर ईमेल को, का कोड लिखेंगे ईमेल करने का। तो इसके लिए आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ऑलरेडी हमने जो ईमेल का फॉरगेट पासवर्ड की फंक्शनलिटी में जो हमने ईमेल को फंक्शनलिटी को ऐड किया था, हम उसी को हम यहाँ पर कॉपी करेंगे। लेकिन अब की बार हम इस पूरे कोड को यहाँ पर कॉपी करने के बजाय हम एक सेपरेट फाइल क्रिएट करेंगे। तो जाएंगे हम कॉन्फ़िग में और यहाँ पर हम लिखेंगे email template dot J S, क्योंकि अभी हम इसी तरह की कुछ एक फाइल क्रिएट करेंगे जिसके अंदर हम यहाँ पर एक फंक्शन क्रिएट करेंगे जिस पर हम एज अ पैरामीटर के थ्रू हम यहाँ पर लिंक और हमारे जो ईमेल है उन दोनों को रिसीव करेंगे। तो अभी हम यहाँ पर इसको फंक्शन को क्रिएट करते हैं। तो इसके लिए मैं लिखूंगा export const send email to user नाम का एक यहाँ पर फंक्शन क्रिएट करेंगे और उसको हम यहाँ पर लिंक और यहाँ पर हम जो ईमेल है वो दोनों को हम रिसीव कर लेंगे। फिर उसको हम यहाँ पर इसको सेंड कर देंगे। तो इसके लिए अभी हम यहाँ पर जितना भी हमने लिखा था उनको जो भी हमारा ईमेल सेंडिंग का कोड है वो हम यहाँ पर इसको इंपोर्ट कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहीं से लेके हमारा जो कंप्लीट ईमेल सेंडिंग का जो भी कोड है वो उसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। फिर उसको हम वहाँ पर जाकर इसको डायरेक्टली इंप्लीमेंट कर देंगे। तो यहाँ से इस कोड को यहाँ से कॉपी किया, फिर हम जाएंगे इस टेम्पलेट में और यहाँ पर सिंपली इसको पेस्ट कर देंगे और इसको सेव कर देंगे। तो अगर आपको आइडिया नहीं कि किस तरह से हम यहाँ पर Node.js की मदद से ईमेल को सेंड करते, तो मैंने उसका भी एक सेपरेट वीडियो क्रिएट करके रखा है। आप जाएंगे हमारे इस वीडियो नाम के सेक्शन में और आप देख सकते हैं यहाँ पर sending email with Node JS, जिस पर मैंने ए टू जेड इंफॉर्मेशन आपको दी है कि किस तरह से आप Node.js की मदद से अपने ईमेल को सेंड कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को भी फॉलो करेंगे तो आपको एकदम आइडिया आ जाएगी कि किस तरह से हम Node.js में ईमेल को सेंड कर सकते हैं। तो अब जाएंगे हमारे यहाँ पर और सिंपली यहाँ पर जो भी हम जो जिस भी हम, हम यहाँ पर सेंड करेंगे हमारे लिंक और ईमेल मिलेगा। तो अभी आप देख सकते हैं हमने सर्विस में यहाँ पर जीमेल का यूज़ किया है। तो आपको इसके रिलेटेड आपके जीमेल में कॉन्फ़िगरेशन करनी पड़ेगी, जिसके लिए आपको हमारा जो कंप्लीट वीडियो है इसको वॉच कर लें ताकि आपको आइडिया आ जाए। अगर आपको ये वीडियो ना देखे तो हमारी इस प्लेलिस्ट में ये जो फॉरगॉट पासवर्ड वाला है उस पर भी उस पर भी मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप जीमेल में अपनी पासवर्ड को सेटअप कर सकते हैं। तो वो आपको यहाँ पर ऐड करना होगा। फिर आपको यहाँ पर प्रोसेस डॉट ई एन वी में ईमेल और ईमेल का पासवर्ड इन दोनों को यहाँ पर कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। इसके लिए आपको अपनी यहाँ पर एक dot E N V file create करनी होगी। तो मैं यहाँ पर सर्वर नाम के फोल्डर में आप लिखेंगे डॉट ई एन वी, जिसमें हमारे सारे एनवायरनमेंट वेरिएबल यहाँ पर स्टोर हो गए। तो इसमें हमें सब इसमें हमारे जो ईमेल और पासवर्ड है इन दोनों को यहाँ पर सेटअप करना होगा। तो इसके लिए हम यहाँ पर लिखेंगे ईमेल और इसका जो पासवर्ड होगा, हमने जो ईमेल में से हमें पासवर्ड मिला था वो हम यहाँ पर सिंपली इसको डिफाइन कर देंगे। तो मैं यहाँ पर इसको यहाँ पर लिख लूँगा।
फिर सिंपली आपको जिस भी ईमेल से आपको ईमेल सेंड करना है सिंपली आपको उसको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। और जो भी आपको ईमेल में जो जीमेल में जो भी आपको पासवर्ड मिला है उसको सिंपली आपको यहाँ पर कर लेना है। तो फिर इंडेक्स डॉट जेएस में जाकर आपको यहाँ इस डॉट ई एन वी को कॉन्फ़िगर करेंगे, जो कि मैंने यहाँ पर ऑलरेडी क्रिएट कर, क्रिएट करके रखा है। तो जो आपका ईमेल है वो यहाँ पर सेंड हो जाएगा। फिर जो भी हमें लिंक यहाँ पर यूनिक लिंक वहाँ से सेंड करेंगे वो हम इस एच टी एम एल टेम्पलेट को यहाँ पर देखेंगे। आप देख सकते हैं हमारी ईमेल टेम्पलेट यहाँ पर आ चुके हैं। आपने यहाँ पर आप देख सकते हैं एक जो बटन होगा हमारा उस पर हमने यहाँ पर लिंक को यहाँ पर भेज दिया ताकि जो भी यूज़र इस रीसेट अब की बार हम इस रीसेट पासवर्ड की जगह हम यहाँ पर लिखेंगे वेरीफाई ईमेल और यहाँ पर मैं लिखता हूँ वेरीफाई ईमेल। फिर यहाँ पर हम ऊपर भी यहाँ पर लिखेंगे प्लीज़ इस कंटेंट को यहाँ से रिमूव करके हम यहाँ पर सिंपली लिखेंगे प्लीज़ क्लिक, यहाँ पर मैं तो सिंपल एक टेक्स्ट लिख लेता हूँ। आप देख आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर सिंपली इसको यहाँ पर लिख लिया है। सेम उसी तरह आपको नीचे भी आपको यहाँ पर इसको लिख लेना है। तो ऊपर से मैं यहाँ पर इसको कॉपी करूँगा इस कोड को। आप आप देख सकते हैं पूरी हमारी एच टी एम एल की टेम्पलेट है जो कि यूजर को हम एज ईमेल के थ्रू सेंड करेंगे और उसको इनबॉक्स में इस तरह की शो होगी। तो आप इस तरह से यहाँ पर एच टी एम एल टेम्पलेट को भी सेंड कर सकते हैं। फिर सिंपली इस रीसेट के बटन की जगह हम यहाँ पर लिखेंगे वेरीफाई ईमेल और आप देख सकते हैं हमने इसमें भी यहाँ पर लिंक को सेंड किया है। तो अभी हम आप देख सकते हैं जैसे हमारा अब ये जो हमारा मेल ऑप्शन है जिसमें हमारे सारे कॉन्फ़िगरेशन हो गए और ट्रांसपोर्ट में सेंड मेल की मदद से हम यहाँ पर जैसे ही हमारा मेल ऑप्शन यहाँ पर सेंड होगा तो अगर कुछ भी एरर होगी तो हमें यहाँ पर रिस्पॉन्स के तौर पर मिलेगी, अगर एरर नहीं हुई तो हम यहाँ पर सिंपली हमारा जो मैसेज है वो यहाँ पर सेंड हो जाएगा। तो इस तरह से आप यहाँ पर इसको भी कॉल कर सकते हैं। तो हमारे जो ईमेल वेरिफिकेशन का है वो हमने यहाँ पर सक्सेसफुली डिफाइन कर दिया। हमारा ईमेल और ईमेल पासवर्ड को भी हमें यहाँ पर सेटअप करना होगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पर फटाक से उसको यहाँ पर आप हमारे जो इन वेरिएबल है उसको हम आपको मैं यहाँ पर सबसे पहले ईमेल और ईमेल पासवर्ड को यहाँ पर सेटअप कर देता हूँ। तो मैंने सक्सेसफुली हमारे ईमेल और पासवर्ड दोनों को वहाँ पर सेटअप कर दिया है। सिंपली अब जाएंगे हमारे ऑथ कंट्रोल में और यहाँ पर सिंपली अभी हम उस फंक्शन को कॉल करेंगे ताकि हमारा जो ईमेल है वो यूज़र को यहाँ पर सेंड हो जाए। तो इसके लिए हम यहाँ पर इसकी के नीचे हम यहाँ पर लिखेंगे वो जो फंक्शन हमने कॉल किया था उसको हम यहाँ पर इंपोर्ट करेंगे। फिर इसके अंदर हम यहाँ पर लिंक और जो ईमेल है उन दोनों को हम यहाँ पर पास कर देंगे। फिर यहाँ पर इसको सेव करेंगे। तो अभी हम जैसे ही हमारा फंक्शन कॉल हो गया तो हमने यहाँ पर एज अ पैरामीटर के थ्रू हमने यहाँ पर लिंक और ईमेल दोनों को सेंड किया है। फिर यहाँ पर आर्ग्यूमेंट में यहाँ पर लिंक और ईमेल को सेंड करके तो हमारा जो यहाँ पर आ जाएगा। फिर जो हमारा लिंक और ईमेल होगा ऑटोमेटिकली हमारा जो ईमेल है वो यहाँ पर सेंड हो जाएगा। उसके बाद अभी हम हमारा जो यूज़र है उसको अभी अब आप देख सकते हैं हमारा पासवर्ड है और इसको अभी जो हमने यहाँ पर ऑथ मॉडल में इज़ वेरीफाइड को यहाँ पर किया था तो हमें यहाँ पर लिखेंगे इज़ वेरीफाइड.
उसको हम यहाँ पर डायरेक्ट पे सबसे पहले यहाँ पर इसको फॉल्स करेंगे। तो इसके लिए हम लिखूंगा इज़ वेरीफाइड और उसको हम यहाँ पर फॉल्स सेटअप करेंगे। और जैसे यूज़र वहाँ पर लॉगिन करेगा तो हम इसको यहाँ पर अपडेट करके इसको ट्रू सेट कर देंगे ताकि हमारा जो यूज़र है वो यहाँ पर वेरीफाई हो जाए। इसको अब सेव करेंगे। तो अभी हम यहाँ पर सबसे पहले चेक करते हैं कि हमारा जो ईमेल है वो यहाँ पर सेंड होता है कि नहीं। तो इसके लिए जाएंगे हमारे रिएक्ट की एप्लीकेशन और इसको यहाँ पर रिलोड करेंगे। फिर यहाँ पर अगेन हम यहाँ पर टेम्पररी ईमेल का यूज़ करेंगे। तो इसके लिए मैं यहाँ पर लिखूँगा टेम्प मेल। अभी हम यहाँ पर सिर्फ ईमेल का चेक करें कि हमारा ईमेल है वो यहाँ पर सेंड होता है कि नहीं। तो इसके लिए अभी हम यहाँ पर वेट करेंगे। तो अभी हमें एक यहाँ पर फ्रेश न्यू ईमेल मिल जाएगा टेस्टिंग के लिए। आप देख सकते हैं अभी हमने इसको डिलीट कर लें क्योंकि हमने यहाँ पर प्रीवियस भी इसको इसको यूज़ किया था। तो अभी हमें एक फ्रेश न्यू यहाँ पर टेम्परेरी ईमेल मिलेगा, उससे हम यहाँ पर लॉगिन करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमें यहाँ पर मिल चुका है, इसको यहाँ पर सिंपली कॉपी करेंगे। अभी आप देख सकते हैं हमारा जो फ्रेश न्यू है, तो इसके लिए अभी अभी हम यहाँ पर इसको चेक करते हैं। तो जाएंगे हमारे इस एंटर नेम में और अभी हम यहाँ पर एक और जाएंगे हमारे इस हमारे फ्रंट एंड में, और फ्रंट एंड में भी हम यहाँ पर थोड़ा सा सेटअप करना होगा। इसके लिए जाएंगे हमारे इस रजिस्टर पे और यहाँ पर अभी हम यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर ट्राई कैच का यूज़ नहीं किया क्योंकि अभी हम यहाँ पर एरर हैंडल करेंगे। तो इसके लिए मैं यहाँ पर लिखूंगा ट्राई ट्राई कैच और जो भी हमें रिस्पॉन्स में मिलेगा वो हम यहाँ पर अलर्ट करेंगे। तो अलर्ट में हम लिखेंगे यहाँ पर एरर, एरर में जो हमें रिस्पॉन्स मिलेगा उसके अंदर होगा हमारा डेटा और उसके अंदर हमें मैसेज मिलेगा कि जो भी हमारा बैकएंड का मैसेज था वो। तो इसको यहाँ से कॉपी कर लेंगे और सारे को हम यहाँ पर इसको कट करके हम इस ट्राई ब्लॉक के अंदर ऐड कर देंगे। फिर यहाँ पर हम सेव करेंगे। अगर हमारा जो रिस्पॉन्स है वो हमें यहाँ पर टू जीरो वन मिल रहा है, मतलब इसका मतलब है हमारा जो यूज़र है वो यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। सिंपली इसको यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे। अभी हम सेव करके अभी हम यहाँ पर चेक करेंगे तो वापस से हम यहाँ पर इस ईमेल को यहाँ से कॉपी करेंगे। फिर इसको यहाँ पर एक बार रिलोड करके हम यहाँ पर ये यहाँ पर हम खुद का नाम डाल के यहाँ पर मैं अभी ईमेल डालता हूँ। फिर यहाँ पर पासवर्ड डालता हूँ वन टू थ्री फोर और फाइव। फिर यहाँ पर अब नेटवर्क टैब भी ओपन कर लेते हैं तो देख सकते हैं हमारा वर्क कर रहा है कि नहीं। तो जैसे मैं यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं नोड मेल ओके हमारे जो एरर है वो हमें मिल चुका है। मतलब कि हमने यहाँ पर हमारे जो इस ईमेल टेम्पलेट में हमने नोड मेलर को इंपोर्ट नहीं किया। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर डायरेक्टली इसको यूज़ किया है। तो सिंपली हमें यहाँ पर उसको यहाँ पर इंपोर्ट करना होगा। तो इसके लिए हमें नोड मेलर को हमारे सिस्टम पर ऑलरेडी इंस्टॉल है, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा import Nodemailer from Nodemailer. फिर अब अभी हम यहाँ पर सेव करेंगे तो अभी हमारी जो एरर है वो यहाँ से रिमूव हो जाएगी क्योंकि हमने यहाँ पर नोड मेलर को इंपोर्ट नहीं किया था, तो उसके बारे में वो एरर थी। अभी इसको रिलोड करेंगे। अभी एक बार और चेक करते हैं, इसको यहाँ से कॉपी करेंगे, वापस से हम यहाँ पर अपना नेम डालेंगे। फिर यहाँ पर वापस से हमारे ईमेल को डाल के अब की बार वन टू थ्री फोर और फाइव डालते और इसको यहाँ से सभी को यहाँ पर रिमूव करके अब की बार जैसे मैं रजिस्टर पर क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं हम रजिस्टर हमारा सक्सेसफुली रजिस्टर हो चुका है और जैसे ही ओके प्रेस करूँगे तो हम यहाँ पर ऑटोमेटिकली लॉगिन पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। फिर अभी हम यहाँ पर चेक करते हैं, आप देख सकते हैं हमारा जो ईमेल है वो हमें सक्सेसफुली रिसीव हो चुका है। अब जैसे ही हम यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो यूनिक यूआरएल है, आप देख सकते हैं हमारा जो click below link and verify वाला जो बटन है वो हमें शो हो रहा है। अब आप देख सकते हैं जैसे यूजर यहाँ पर क्लिक करेगा तो अभी आप देख सकते हैं हमारा जो टोकन वाली है, जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो अभी आप देख सकते हैं कैन नॉट गेट का रहा है, क्योंकि हमने इसी के लिए हमने जो राउट है उसको डिफाइन नहीं किया। तो अभी हम इसको यहाँ पर सेटअप करेंगे, ये होगा हमारा लास्ट ऑपरेशन। फिर इसमें हम चेक करेंगे हमारा जो टोकन है वो यहाँ पर एक्सपायर तो नहीं हो गया। फिर यहीं से यूजर को हम यहाँ पर वेरीफाई कर देंगे। तो इसके लिए हम जाएंगे हमारे बैकएंड पे, तो हमारा जो लास्ट काम होगा वो होगा रूट डिफाइन करेंगे। तो इसके लिए हम जाएंगे, इस सभी को यहाँ से क्लोज कर लूँगा। फिर इसी तरह हम लॉगिन के भी हम ट्राई कैच का ब्लॉक का यूज़ करेंगे। तो वापस से मैं यहाँ पर ट्राई कैच का यूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ऊपर ही हम यहाँ पर डिफाइन करेंगे, यहाँ पर ट्राई कैच। तो यहाँ पर हम वापस से अलर्ट करवा देंगे अगर हमें कुछ भी रिस्पॉन्स में, यहाँ पर लिखेंगे error dot response dot data, जिसके अंदर हमारा मैसेज जो हमने बैकएंड में डिफाइन किया था वो सारे इसी में आएंगे। फिर हमारा जितना भी ये वाला है काम है उसको हम कंट्रोल एक्स करके हम यहाँ पर ट्राई के ब्लॉक में यहाँ पर एंटर करके इसको सेव कर देंगे। फिर जो हमारा कंसोल लॉग है उसको यहाँ से हम रिमूव कर देता हूँ। फिर अभी हम यहाँ पर हमारा जो वर्क करे होगा वो यहाँ पर सक्सेसफुली वर्क हो जाएगा। तो इसके लिए हम यहाँ पर वापस एक अलर्ट लिखेंगे, जो कि हम सक्सेसफुली रजिस्टर के लिए लिखेंगे। तो यहाँ पर लिखूंगा रिस्पॉन्स डॉट डेटा, जो उसके अंदर जो हमारा मैसेज मिल रहा है वो इसको सेव करूँगा। फिर अभी हम यहाँ पर बैकएंड में हमारा जो लास्ट राउट है उसको डिफाइन कर लेते। तो इसके लिए जाएंगे हमारे इस ओथ राउट पे, और जो भी हमने यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो बैकएंड का वर्क होगा वो होगा हमारा वेरीफाई कॉलन टोकन। तो इसी के रिलेटेड हम यहाँ पर हमारा जो बाय डिफॉल्ट होगा वो इसके नीचे हम यहाँ पर इसको डिफाइन करेंगे। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा ईमेल वेरिफिकेशन। फिर इसी के नीचे हमारा सेम इसी को हम यहाँ पर से कॉपी करेंगे, फिर इसको हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे डायरेक्टली, और ये होगा हमारा गेट मेथड। और अब की बार हमारा जो फर्क हमारा यूआरएल होगा वो होगा स्लैश वेरीफाई। यहाँ पर हम लिखेंगे स्लैश वेरीफाई, और यहाँ पर कॉलन में टोकन जो टोकन आएगा वो हमारा डायनेमिकली आएगा। तो यहाँ पर मैंने लिखा कॉलन टोकन, तो जो भी हमारा ए वाला टोकन है वो हमारा डायनेमिक आएगा। तो इसके लिए तो यहाँ पर मैंने इसको डिफाइन कर दिया। फिर यहाँ पर हम एक मैसेज करेंगे, तो यहाँ पर सेव, यहाँ पर लिखूंगा वेरीफाइड ईमेल, इस नाम का हम एक मेथड क्रिएट करेंगे। आप चाहे तो अपने हिसाब से कुछ भी नाम यहाँ पर दे देंगे। फिर इसको सेम मैं यहाँ पर इसको यहाँ स्मॉल में कर देता हूँ, सेव करके इसको यहाँ से कॉपी करके इसी के अंदर जाकर हम इसको वेरीफाई कर लेते हैं। इसके पहले हम जितनी भी मेथड है उसको यहाँ से मिनिमाइज़ कर लेते हैं, ताकि हमें यहाँ पर हमारा जो कोड है वो हम यहाँ पर लिख पाए। तो इसको भी यहाँ पर मैं मिनिमाइज़ कर लूँगा। फिर अभी इसी के नीचे हम यहाँ पर कोड लिखेंगे, तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा जूम करके अभी मैं यहाँ पर लिखूँगा स्टैटिक, और जो भी हमने यहाँ पर क्रिएट किया था वो आएगा हमारा, और ये मेथड होगा हमारा असिंक।
फिर उसके अंदर हमें रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स दोनों मिल जाएंगे, सेम जो हमने बाकी राउट के साथ किया था वैसी तरह। तो अभी हम सबसे पहले हम यहाँ पर जानेंगे कि हमारा टोकन हो जो आएगा वो हमारे रिक्वेस्ट के पैराम में मिलेगा। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा कॉन्स्ट, तो टोकन जो भी मिल रहा है वो हम यहाँ पर रिक्वेस्ट डॉट पैराम से हम यहाँ पर डिस्ट्रक्चर कर लेंगे। फिर अभी हम यहाँ पर सबसे पहले ट्राई कैच का ब्लॉक वापस से यूज़ करेंगे, क्योंकि अगर कुछ भी एरर होगी तो हमें यहाँ पर रिटर्न में मिल जाएगी। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा रिटर्न रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस और वो होगा हमारा 400, और यहाँ पर जेसन के तौर पे हम यहाँ पर मैसेज को यूज़र को सेंड कर देंगे। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ मैसेज और यहाँ पर आएगा हमारा एरर, जिसके अंदर जो भी हमारा मैसेज होगा वो। अभी हम यहाँ पर सबसे पहले चेक करेंगे कि हमारा टोकन है वो हमें मिल रहा है कि नहीं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर लिखूंगा इफ टोकन, जो अगर हमारा टोकन हमें मिलता है तो ही हम आगे फर्दर करेंगे, वरना हम यहाँ पर एल्स पार्ट में यहाँ पर यूज़र को मैसेज शो करा देंगे कि हमें टोकन यहाँ पर नहीं मिला। तो यहाँ पर सिंपली उसको यहाँ पर ऐसा मैसेज लिखेंगे कि हमारे जो यहाँ पर लिखेंगे इनवैलिड यूआरएल। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा इनवैलिड यूआरएल। अगर हमारा टोकन अभी मिलता है तो हम सबसे पहले टोकन को अभी वेरीफाई करेंगे। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ टोकन वेरीफाई, क्योंकि अभी हम यहाँ पर चेक करेंगे कि हमारा जो जे डब्ल्यू टी टोकन है वो यहाँ पर एक्सपायर तो नहीं हो गया। तो इसके लिए मैं यहाँ पर लिखूंगा कॉन्स्ट इज एक्सपायर्ड. फिर यहाँ पर हम लिख अभी हमारा यहाँ पर लिखेंगे इज वेरीफाइड, कुछ भी यहाँ पर लिखते हैं। फिर यहाँ पर हम अवेट का यूज़ करके सबसे पहले यहाँ पर जेड अभी यहाँ पर अवेट का यूज़ करके हम यहाँ पर जे डब्ल्यू टी डॉट यहाँ पर वेरीफाई मेथड कॉल करेंगे और उसके अंदर सबसे पहले हमारा टोकन पास करेंगे और दूसरी जो हमारी सीक्रेट की हमने ऊपर जनरेट की थी वो हम यहाँ पर सेंड करेंगे। तो इसके लिए जो हमने रजिस्टर करके वक्त जो भी सीक्रेट की हमने यहाँ पर डाली थी वही हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, क्योंकि इसी सीक्रेट की मदद से हमने यहाँ पर इस टोकन को जनरेट करवाया था। तो इसी सीक्रेट की की मदद से हम उसको यहाँ पर वेरीफाई करेंगे। तो इसके लिए हम इसी को सेम यहाँ पर कॉपी करके मैं यहाँ पर ऊपर इसको डिफाइन कर दूंगा। फिर इस सीक्रेट की को हम यहाँ पर इसको पास कर देंगे। तो अभी हम यहाँ पर अभी हमारा जो रिजल्ट होगा इस यहाँ पर स्टोर होगा। तो अभी हम यहाँ वापस से यहाँ पर चेक करते हैं कि हमारा जो वेरीफाइड है तो ही हम यहाँ पर करेंगे, वरना एल्स पार्ट में हम लिखेंगे हमारा जो टोकन है वो यहाँ पर एक्सपायर हो चुका है। तो इसको सेम कॉपी करके यहाँ पर इसको पेस्ट कर दूंगा। फिर यहाँ पर हम लिखेंगे लिंक एक्सपायर्ड, क्योंकि अभी हमारा अगर वेरीफाई नहीं मिलता तो मतलब कि हमारा टोकन है वो यहाँ पर जो है वो यहाँ पर एक्सपायर हो चुका है। अभी हम सबसे पहले वो हम, हम जब भी यहाँ पर टोकन करते हो जो भी हमने इस टोकन में ईमेल स्टोर करवाया था, आप देख सकते हैं हम जब भी यहाँ पर रजिस्टर करके वक्त जो भी हमने यहाँ पर टोकन में हमने आप देख सकते हैं हमने जो भी ईमेल ये सब जब पेलोड के थ्रू हम यहाँ पास किया था उसमें से सबसे पहले इस ईमेल को यहाँ पर ले लेंगे, फिर उसको यहाँ पर यूजर को फेच करेंगे। तो अभी हम यहाँ पर लिखेंगे कॉन्स्ट यहाँ पर मैं लिखूंगा गेट यूज़र और मैं यहाँ पर अवेट का यूज़ करूँगा। फिर हम यहाँ पर ऑथ मॉडल में सबसे पहले फाइंड करेंगे, तो यहाँ पर ऑथ मॉडल में जो हमारा फाइंड वन है उसको कॉल करेंगे और उसके अंदर अभी हम एक ऑब्जेक्ट पास करके हमारा जो ईमेल है वो अभी हमें हमारे जो इस ईमेल वेरीफाइड के अंदर जो हमारा इसके अंदर हमारा ईमेल आएगा तो इसको हम यहाँ पर यूज़ कर लेंगे। तो इसके लिए आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर इसको यूज़ कर लिया। तो अभी हमारा जो गेट यूज़र है उसमें जो जिस जिस भी ईमेल से हमारा जो टोकन जनरेट किया हुआ उस उस यूज़र की सारी इंफॉर्मेशन हमारे इस गेट यूज़र नाम के वेरिएबल में होगी। तो अभी सिंपली इस यूज़र की मदद से उसको यहाँ पर अपडेट कर देंगे। तो यहाँ पर लिखूंगा कॉन्स्ट, यहाँ पर लिखूंगा सेव, सेव ईमेल इस, इस तरह का एक वेरिएबल क्रिएट करके हम यहाँ पर लिखेंगे अवेट और जो हमारा ऑथ मॉडल है उसके अंदर हम एक मेथड क्रिएट करेंगे dot find one by find by ID and update. फिर इसके इसके अंदर सबसे पहले हम आईडी डिफाइन करेंगे, तो आईडी होगी हमारे इस गेट यूजर के अंदर जो डॉट अंडरस्कोर आईडी है वो हमें मिलेगी। इस आईडी पर हम यहाँ पर अपडेट करवा देंगे। फिर यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट पास करके यहाँ पर हम लिखेंगे डॉलर सेट और इसकी मदद से हम यहाँ पर पासवर्ड को सेटअप कर देंगे, मतलब कि जो हमारा इज़ वेरीफाइड है उसको हम यहाँ पर ट्रू कर देंगे ताकि यूज़र यहाँ पर आसानी से लॉगिन कर पाए। तो अभी हम यहाँ पर चेक करेंगे कि अगर हमारा जो सेव ईमेल है वो यहाँ पर सक्सेसफुली होता है तो हम यहाँ पर लिखूंगा इफ़ जो यूज़र है वो, तो हम यहाँ पर सक्सेसफुली एक रिटर्न मैसेज करवा देंगे। तो अब की बार इस सेम को यहाँ से इसको कॉपी करूँगा, फिर उसको यहाँ पर पेस्ट करके अब की बार 400 की जगह हम यहाँ पर 200 लिखेंगे और यहाँ पर लिखेंगे ईमेल वेरीफाइड सक्सेसफुली, यहाँ पर लिखूंगा ईमेल वेरिफिकेशन सक्सेस, फिर इसको हम सेव कर देंगे। तो अभी हमारी जो कंप्लीट ईमेल वेरिफिकेशन की जो भी प्रोसेस है वो हमने यहाँ पर कंप्लीट कर दी। तो अभी हम यहाँ पर इसका यूज़ कर सकते हैं इसी तरह। तो अभी हम यहाँ पर वापस से एक डेमो देखते हैं कि हमारा जो है सक्सेसफुली वर्क कर रहा है कि नहीं। तो इसके लिए जाएंगे हमारे एप्लीकेशन पे और अगेन हम एक और यहाँ पर टेम्प मेल का यूज़ करेंगे। तो अगेन मैं यहाँ पर लिखूंगा टेम्प मेल। अब की बार हम एक फ्रेश न्यू यूज़र का कंप्लीट यहाँ पर सारा वर्क फ्लो देखेंगे किस तरह से हम यहाँ पर वर्क करते हैं। तो हमें जो फ्रेश न्यू ईमेल मिलेगा उसी से हम यहाँ पर लॉगिन करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमें यहाँ पर मिल गया, लेकिन इसको यहाँ पर डिलीट कर देंगे, एक न्यू यहाँ पर ईमेल जनरेट करवाएंगे। आप अपने हिसाब से अपनी रियल ईमेल आईडी के साथ भी यहाँ पर वर्क कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर डेमो पर्पज़ के लिए यहाँ पर टेम्पररी मेल का यूज़ कर रहा हूँ। तो सिंपली इसको कॉपी करेंगे। आप देख सकते हैं हमारा जो फ्रेश न्यू ईमेल है। तो अभी हम यहाँ पर सबसे पहले टेस्ट करेंगे, सबसे पहले यूज़र को यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। तो इसके लिए मैं यहाँ पर नेम लिखूंगा हमारा यूट्यूब चैनल का नाम और जो हमारा ईमेल है वो, और यहाँ पर लिखूंगा वन टू थ्री फोर और फाइव। अब रजिस्टर पर क्लिक करूँगा तो जो हमारा यूज़र है आप देख सकते हैं रजिस्टर सक्सेसफुली, मतलब कि हमारा यूज़र है वो रजिस्टर हो चुका है। अब सिंपली ओके पर प्रेस करेंगे। तो अभी हम यहाँ पर लॉगिन करने की ट्राई करते हैं कि अब बिना ईमेल आप आप जाएंगे इस यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं हम यहाँ पर पासवर्ड रीसेट का हमें ईमेल आ चुका है। लेकिन अभी हम यहाँ पर ईमेल को वेरीफाई करे बिना हम यहाँ पर लॉगिन करने की ट्राई करते कि देखते हैं हमें मैसेज में क्या मिल रहा है। तो हम यहाँ पर इस ईमेल को पुट करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे वन टू थ्री फोर और फाइव। अब जैसे ही हम यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं अभी हम, हम अच्छा हमने यहाँ पर सबसे पहले एक मिस्टेक की, हमने यहाँ पर लॉगिन पे भी हमने चेक नहीं करवाया। तो इसके लिए हम वापस से जाएंगे हमारे इस वापस से हमने यहाँ पर एक गलती कर दी है कि हमने यहाँ पर लॉगिन पे भी हमें एक फंक्शनलिटी को ऐड करना है। तो इसके लिए जाएंगे हम इस लॉगिन पे और यहाँ पर सबसे पहले उस फंक्शनलिटी को अभी यहाँ पर ऐड करेंगे। तो इसी के नीचे आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर सबसे पहले ईमेल और पासवर्ड दोनों को गेट किया है और यहाँ पर इस यूज़र को भी हमें यहाँ पर मिल रहा है। तो इसी के नीचे हम यहाँ पर सबसे पहले वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा check if user is verified, यहाँ पर लिखूंगा check if email is verify. तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ ईमेल इज वेरीफाई। तो अभी हम यहाँ पर चेक करेंगे कि ये वाला जो यूज़र है उसका ईमेल है वो वेरीफाई हुआ कि नहीं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर लिखा है कि const is verified profile equal to auth model में हमने यहाँ पर फाइंड बाय आईडी की मदद से इस यूज़र को यहाँ पर फाइंड किया है। अब इस वेरीफाइड प्रोफाइल में इस यूज़र की सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर हमें मिल जाएगी। तो अभी सिंपली हम यहाँ पर एक कंडीशन लिखेंगे कि इफ़ जो हमारा इस इज वेरीफाइड के अंदर जो हमारा डॉट इज वेरीफाइड जो हमारा मेथड है, तो यहाँ पर अगर ये ट्रू है तो ही हम यहाँ पर आगे जाएंगे, वरना हम इसको यहाँ पर अगर हमारा जो ये ट्रू नहीं होगा इसका मतलब है वो फॉल्स है, तो हमारा जो यूज़र है वो यहाँ पर लॉगिन नहीं पर कर पाएगा, क्योंकि जैसे यूज़र वहाँ पर वेरीफाई करेगा तभी हमारा जो इज वेरीफाइड है उसकी वैल्यू यहाँ पर ट्रू होगी, लेकिन बिना वैल्यू ट्रू हुए वो इसको लॉगिन नहीं कर पाएगा। तो इसके लिए हम यहाँ पर मैसेज में यहाँ पर हम इसको रिस्पॉन्स में सेंड करेंगे। तो ये इसी को हम सेम इसी को यहाँ से कॉपी करूँगा और ऊपर यहाँ से इसको डिफाइन कर दूंगा इसी के अंदर, और यहाँ पर 200 में मैसेज में हम लिखेंगे ईमेल वेरिफिकेशन पेंडिंग। तो मैं यहाँ पर लिख लिखता हूँ ईमेल वेरिफिकेशन पेंडिंग और इसको हम यहाँ पर सेव कर देंगे। फिर यहाँ पर हम यहाँ पर इस स्पेलिंग को यहाँ पर ठीक करके अभी यहाँ पर लिखता हूँ पेंडिंग। अभी जो भी हमारा इफ़ वाली कंडीशन है इसको हम यहाँ पर वो यहाँ पर इसको यहाँ पर कट करके इस सारी फंक्शनलिटी को हम यहाँ पर कट करेंगे। फिर उसी को हम यहाँ पर इस इफ़ कंडीशन में यहाँ पर पेस्ट कर देंगे ताकि यूज़र अगर जो भी यूज़र रजिस्टर्ड है वो ही हम यहाँ पर लॉगिन कर सकता है। तो अभी हम वापस से एक बार और चेक करते हैं, अब की बार इसको यहाँ पर डिलीट करके अगेन एक न्यू जनरेट करते हैं ताकि हम एकदम शुरू से आइडिया आ जाए कि किस तरह से हमारा एप्लीकेशन है वो यहाँ पर वर्क करेगा। इसको हम लॉग आउट कर देते हैं। तो अभी देख सकते हैं हमारी फ्रेश न्यू एप्लीकेशन यहाँ पर है। फिर यहाँ पर हमें एक फ्रेश न्यू यहाँ पर ईमेल भी मिल जाएगा। सिंपली इसको यहाँ से कॉपी करके अभी यूज़र को यहाँ पर रजिस्टर करवाते हैं। तो यहाँ पर हम नेम डालेंगे अपना, फिर यहाँ पर उस ईमेल को डाल के यहाँ पर वन टू थ्री और फोर डालते हैं। अब जैसे ही रजिस्टर पर क्लिक करूँगा तो हमारा जो यूज़र है वो यहाँ पर रजिस्टर हो जाएगा। फिर जैसे मैं ओके पर क्लिक करूँगा तो हमारा मेल है वो इस यूज़र को यहाँ पर सेंड हो जाएगा। आप देख सकते हैं हमारा जो मेल है वो यहाँ पर सेंड हो चुका है। फिर इसी के अंदर आप देख सकते हैं जैसे यूजर यहाँ पर क्लिक करेगा तो उसका ईमेल है वो यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। लेकिन उससे पहले हम यहाँ पर अभी लॉगिन करने की ट्राई करेंगे, देखते हैं हमें यहाँ पर एरर मिलती है कि नहीं। तो सिंपली हमारा जो ईमेल था उसको यहाँ पर पास डाल के वन टू थ्री और फोर डाल के अभी यहाँ पर जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो अभी हम वापस से अभी अभी भी हम यहाँ पर लॉगिन सक्सेसफुली करें, क्योंकि अभी हम वापस से चेक करेंगे। तो तो अभी हम यहाँ पर हमें एरर मिलती तो सबसे पहले हम मॉडल में इस इस वेरीफाइड को यहाँ पर सबसे पहले बुलियन कर देते, फिर यहाँ पर इसको सेव करेंगे। अभी हम वापस से चेक करेंगे हमारी मिस्टेक कहाँ पर है, क्योंकि हमारी जो सारी प्रोसेस है वो हमने यहाँ पर फॉलो कर दी थी। तो अभी हम यहाँ पर पासवर्ड हैश किया, फिर हम यहाँ पर नीचे नीचे स्क्रॉल करेंगे और जाएंगे। अब देखेंगे हमारा जो सेट इज़ वेरीफाइड है उसको हमने यहाँ पर ट्रू कर दिया गेट यूजर्स में। तो अभी हमारा ए वाली फंक्शन तो यहाँ पर सक्सेसफुली वर्क करे। तो अभी हम जाएंगे यहाँ पर ऊपर ही, तो यहाँ पर इस लॉगिन पे भी हम यहाँ पर वर्क करते हैं। तो इस वेरीफाइड सबसे पहले इसको हम यहाँ पर प्रिंट करवा के देखें कि हमें यहाँ पर कंसोल में क्या मिल रहा है। तो यहाँ पर इसको यहाँ पर पेस्ट करके यहाँ पर सेव करेंगे। फिर वापस से हम यहाँ पर एक ईमेल का यहाँ पर जनरेट करेंगे, क्योंकि अभी हम यहाँ पर देखेंगे कि हमारा जो ये वर्क कर रहा है कि नहीं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर इसको कॉपी करूँगा, जो नया हमें मिलेगा वो इसको हम वापस यहाँ पर रजिस्टर करवाएंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा रजिस्टर। अब की बार यहाँ पर गाइस हमारी मिस्टेक ये थी कि हमने यहाँ पर हमारे पेज को यहाँ पर सेव करके रीलोड नहीं किया था, क्योंकि अभी हमारी फंक्शनलिटी यहाँ पर कंप्लीट वर्क करे। तो इसको यहाँ से कॉपी करके इसको वापस से सेव करेंगे। फिर यहाँ पर इस एप्लीकेशन को अगेन हम यहाँ पर वापस से कंट्रोल आर रिफ्रेश करके इस एप्लीकेशन को कंप्लीट रिफ्रेश करेंगे। फिर यहाँ पर एक और न्यू फ्रेश ईमेल अभी यहाँ पर डेमो को देखते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर जो प्रीवियसली हमारी जो एप्लीकेशन है उसको यहाँ पर सेव नहीं किया था, इसके लिए। तो इसको सेम यहाँ पर कॉपी करके वापस से हम यहाँ पर उसको रजिस्टर करवाएंगे। देख सकते हैं हम यहाँ पर जो नेम यहाँ पर डालेंगे, फिर उसका ईमेल एड्रेस डाल के यहाँ पर वन टू थ्री और फोर डालेंगे। अभी हम जैसे ही रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो यूज़र है वो यहाँ पर सक्सेसफुली रजिस्टर हो जाएगा। फिर जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो ईमेल है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर उस यूज़र को यहाँ पर इनबॉक्स पर शो हो रहा है। तो अभी हम सबसे पहले इस ईमेल को वेरीफाई करने से पहले हम यहाँ पर लॉगिन करने की ट्राई करेंगे। तो जो हमारा ईमेल था वो यहाँ पर डाल के यहाँ पर वन टू थ्री और फोर डालेंगे। अभी जैसे मैं यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करूँगा तो अभी आप देख सकते हैं हमारा जो ईमेल वेरिफिकेशन है वो अभी हमारा पेंडिंग में है, क्योंकि हमने यहाँ पर ईमेल को वेरीफाई नहीं किया। तो जब तक हमारा ईमेल यहाँ पर वेरिफिकेशन नहीं होगा तब तक हमें यहाँ पर लॉगिन नहीं कर पाएंगे और जैसे ही ओके करेंगे तो हम यहीं पर ही रह जाएंगे। तो इसके लिए हम अभी हम यहाँ पर जाकर हमारे इस ईमेल को यहाँ पर वेरीफाई करते हैं। तो जैसे ही हम यहाँ पर वेरीफाई ईमेल पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे जो मैसेज में हमें मिल रहा है कि ईमेल वेरिफिकेशन सक्सेस, तो कि जो कि हमारा ईमेल था वो हमारा कंप्लीटली यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। अभी हम यहाँ, आप चाहे तो यहाँ पर एक कस्टम HTML template भी यहाँ पर रेंडर कर सकते हैं, लेकिन मैंने सिंपल यहाँ पर मैसेज शो करवा है। आप इसकी जगह कंप्लीट मॉडर्न यहाँ पर HTML template को जनरेट करके आप यूजर को यहाँ पर मैसेज शो करवा सकते हो, लेकिन मैंने इस वीडियो पे यहाँ पर सिर्फ मैसेज को शो करवाया। फिर अभी जाकर हम यहाँ पर लॉगिन करने की ट्राई करेंगे तो मैं इसको यहाँ पर रीसेट करके अभी यहाँ पर इस वाले ईमेल को यहाँ पर डाल के अभी हम यहाँ पर लिखेंगे वन टू थ्री और फोर। देखते हैं अब हम यहाँ पर लॉगिन पर कर पाते हैं नहीं, क्योंकि अभी हमारा जो ईमेल है वो यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। अब जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं हमारा जो ईमेल है अभी हम यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं, क्योंकि हमारा जो ईमेल है वो यहाँ पर हमने सक्सेसफुली वेरीफाई कर दिया है। तो आप देख सकते हैं हमारा वेलकम में यहाँ पर CodeWithViju हमें यहाँ पर मिल रहा है। जो भी हमारा ईमेल का वेरिफिकेशन था वो हमने यहाँ पर सक्सेसफुली यहाँ पर वेरीफाई कर दिया है। तो इस तरह से आप अपनी MERN Stack की एप्लीकेशन पर ईमेल वेरिफिकेशन की फंक्शनलिटी को ऐड कर सकते हैं। तो आशा रखती हूँ कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके आप नीचे कमेंट करें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास बहुत जल्द पहुंच जाए। और हाँ, अगर आपने हमारी इस कंप्लीट मतलब MERN Stack authentication की प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया तो आप यहाँ पर जाकर इस सबसे पहले इन दोनों प्लेलिस्ट को यहाँ पर एक्सेस कर लेंगे। ये भी वीडियो हमारे इसी प्लेलिस्ट में आ जाएगा, तो आप आसानी से इन तीनों वीडियो को आप देख सकते हैं। तो आप अपने MERN Stack की एप्लीकेशन पर कंप्लीट ऑथेंटिकेशन को अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको यहाँ पर ईमेल के सेंडिंग के बारे में जानना है तो आप जा, आप जाएंगे हमारे इस वीडियो सेक्शन में और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने complete how to send an email in Node JS using Nodemailer पर कंप्लीट वीडियो क्रिएट किया है। तो आप उसी तरह भी आप इसको सीख सकते हैं। तो आशा रखते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।